अब हम बात कर रहे हैं Double Entry सिस्टम के ऊपर। Double Entry एक सिस्टम है जिसके ऊपर पूरी अकाउंटिंग क्या कर रही है, बेस कर रही है। Double Entry के अंदर दो बेसिक टर्म्स हैं, एक है Debit और एक है Credit। जिन लोगों ने पहले अकाउंटिंग नहीं पढ़ी वो ये समझते हैं कि Debit का मतलब है प्लस, Credit का मतलब है माइनस, जो कि बिल्कुल गलत है। Debit और Credit का मतलब टू ऐड और टू सब्ट्रैक्ट नहीं है। तो सर Debit और Credit है क्या? आगे जाके हम एक और चीज़ पढ़ेंगे और वो होता है टी अकाउंट। टी अकाउंट को टी अकाउंट इसलिए कहते हैं क्योंकि वो टी शेप में बनता है। टी अकाउंट में जो लेफ्ट हैंड साइड होती है वो कहलाती है हमारी Debit और जो राइट हैंड साइड होती है वो हमारी कहलाती है Credit। तो Debit और Credit का मतलब प्लस और माइनस नहीं है। Debit का शॉर्ट फॉर्म लिखा जाता है डी आर, जैसे कि डॉक्टर, और Credit का शॉर्ट फॉर्म लिखा जाता है C R. D R stand for debit record और C R stand for credit record. अब हमने पहले पढ़ चुके हैं कि एसेट्स क्या होता है, लायबिलिटी क्या होता है और कैपिटल क्या होता है। आज हमें ये समझना है कि जो एसेट है उसका नेचर होता है Debit, इसलिए मैंने इसको Debit के कॉलम के नीचे लिखा है। लायबिलिटी और कैपिटल का जो नेचर होता है वो होता है Credit। जब मैं कहता हूं एसेट का नेचर Debit है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है यार कि जब भी एसेट बढ़ेगा तो एसेट को हम क्या करेंगे, Debit करेंगे। एसेट का नेचर Debit होता है, जब भी एसेट प्लस होगा तो एसेट अकाउंट को Debit करेंगे, लेकिन जब भी लायबिलिटी और कैपिटल प्लस होगा तो लायबिलिटी और कैपिटल अकाउंट को Credit करेंगे। एसेट Debit पे इंक्रीज होता है और लायबिलिटी और कैपिटल जो है वो Credit पे इंक्रीज होता है। ऐसे ही अगर हम बात करें एसेट जब बढ़ता है तो उसको हम Debit करते हैं, लेकिन जब एसेट को कम करना होता है तो हम Debit के बजाय एसेट को क्या कर देते हैं, Credit कर देते हैं। एसेट Debit पे बढ़ रहा है लेकिन कम करने के लिए हम एसेट को क्या कर देंगे जी, Credit कर देंगे। बिल्कुल इसी तरीके से लायबिलिटी और कैपिटल का नेचर Credit है, जब भी प्लस होगा तो Credit होगा, और अगर लायबिलिटी और कैपिटल को माइनस करना होगा तो हम नेचर के ऑपोजिट जाएंगे। लायबिलिटी और कैपिटल का नेचर Credit है, जब भी प्लस होगा तो Credit होगा और जब माइनस होगा तो Credit के बजाय क्या हो जाएगा जी, Debit हो जाएगा। तो हमने ये पढ़ा जी एसेट Debit पे बढ़ता है, Credit पे कम हो जाता है, और लायबिलिटी कैपिटल का नेचर Credit है, वो Credit पे इंक्रीज होती है और Debit पे क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो यहाँ पे हमारी वो बात क्लियर हो गई कि Debit का मतलब प्लस नहीं होता और Credit का मतलब माइनस नहीं होता। एसेट के अलावा कोई और भी चीज़ें हैं जो हम डिस्कस करेंगे, कोई और टर्म्स हैं। एक है एक्सपेंस। आपको पता है, देखें बिजनेस को चलाने के लिए जो खर्चा होता है, जैसे रेंट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, स्टाफ को सैलरी दे रहे हैं, तो ये सब क्या होता है हमारे लिए एक्सपेंस। तो एक्सपेंस का नेचर भी होता है Debit। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, एसेट हर वो चीज़ है जो हमें फ़ायदा पहुंचाती है और एसेट का नेचर Debit है। एक्सपेंस से भी हमें फ़ायदा होता है। कैसे?
अगर हम घर जो है वो बाय कर रहे हैं, परचेस कर रहे हैं, तो उस घर में हम रह सकते हैं, वो घर हमारे लिए एसेट है। और अगर हम वो घर बाय ना करें, हम उसको क्या करें, रेंट पे ले लें, तो रेंट से भी हमें वही बेनिफिट मिलेगा और हम उस वक्त भी घर में क्या कर सकते हैं, रह सकते हैं। तो एक्सपेंस का नेचर Debit है। इलेक्ट्रिसिटी का बिल भर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी का बिल हमारे लिए एक्सपेंस है, लेकिन उससे फ़ायदा क्या होगा, हम वो बिजली यूज़ करेंगे, गर्मी में हम एसी में बैठे हुए हैं तो उससे हमें बेनिफिट भी मिल रहा है, इसलिए एक्सपेंस का नेचर भी क्या होता है जी, Debit. इसका मतलब जब भी एक्सपेंस बढ़ेगा तो वो Debit होगा और कम होगा तो क्या होगा जी, Credit होगा। ऐसी एक और चीज़ है एक्सपेंस के बाद इनकम। इनकम को प्रॉफिट भी कहते हैं। प्रॉफिट हमारे कैपिटल को क्या करेगा, बढ़ाएगा। ऐसे याद रखें कि कैपिटल का नेचर Credit है, जो चीज़ कैपिटल को बढ़ाएगी वो भी Credit होगी। क्योंकि प्रॉफिट या इनकम से हमारा कैपिटल बढ़ जाता है। अगर हमारे बिजनेस में प्रॉफिट हो तो एक खुशी की बात है हमारे लिए, उससे हमारा कैपिटल क्या होगा, इंक्रीज होगा। अगर कैपिटल Credit है, जो चीज़ कैपिटल को बढ़ाएगी वो भी क्या होगा, Credit होगा। और चूंकि लॉस या एक्सपेंस जो है वो कैपिटल को कम करता है, तो अगर दुकान में बहुत बड़ा खर्चा आ गया तो उससे हम परेशान होंगे, तो हमारा क्या होगा, उससे कैपिटल कम हो जाएगा। तो जो चीज़ कैपिटल को बढ़ाती है, प्रॉफिट या इनकम, वो Credit होती है। जो चीज़ कैपिटल को कम करती है, एक्सपेंस या लॉस, वो क्या होगा, Debit. एक आखिरी बात है इसके अंदर, और वो एक आखिरी टर्म है, और वो है ड्राइंग्स। ड्राइंग्स क्या होती है जी? ये वो ड्राइंग नहीं है जो बच्चे करते हैं। ड्राइंग का मतलब ये है कि जब हम अपने बिजनेस में से कोई चीज़ निकालें घर के इस्तेमाल के लिए, तो वो क्या कहलाएगी, ड्राइंग। हमने बिजनेस में से कैश निकाला और हम घर ले गए, घर के लिए हमने जो है वो कोई ग्रोसरीज बाय की या अपने बच्चों की स्कूल की फीस पे की बिजनेस में से पैसे निकाल के, तो वो बिजनेस का एक्सपेंस नहीं है, वो बिजनेस के लिए क्या कहलाएगी, ड्राइंग कहलाएगी। बिजनेस में से चाहे आप कैश निकालें, चाहे आप चेक के थ्रू बैंक से पैसे निकालें या एटीएम के थ्रू, या आप बिजनेस में से गुड्स निकालें। हमारी दुकान है फॉर एग्जांपल मोबाइल फ़ोन्स की, हमने अपने लिए एक आईफोन जो है वो प्रो निकाल लिया, आईफोन 11, और वो जितने का हमने ख़रीदा था वो हमारे लिए क्या कहलाएगी, ड्राइंग्स कहलाएगी। तो ड्राइंग का नेचर भी Debit होता है। ड्राइंग Debit क्यों होता है भाई? क्योंकि ड्राइंग से हमारा कैपिटल क्या होता है, कम होता है। कैपिटल का नेचर Credit है, हमने पढ़ा, जो चीज़ कैपिटल को कम करेगी उसका नेचर क्या होगा, Debit. अगर दुकान में से हम कैश निकालते जाएं, बैंक में पैसा निकालते जाएं, स्टॉक निकालते जाएं, तो एक दिन ऐसा आएगा बिजनेस में सारे एसेट्स क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे और हमारा कैपिटल क्या होगा, खत्म हो जाएगा। तो जो चीज़ कैपिटल को कम करती है उसका नेचर क्या होगा, Debit. तो जी हमने ये बात की कि एसेट, एक्सपेंस और ड्राइंग AED, इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, अरब एमिरेट्स दिरहम। मैंने एक निमोनिक इसके लिए बनाया, AED, UAE की जो आपकी करेंसी है AED, अरब एमिरेट्स दिरहम। AED जब भी बढ़ेगा वो Debit होगा। और दूसरा है LIC। LIC stand for life insurance company. जब भी लायबिलिटी, इनकम या कैपिटल बढ़ता है तो वो Credit होता है। जब भी AED asset, expense या ड्राइंग बढ़ता है तो वो Debit होता है। बस ये याद रख लें, AED का नेचर Debit है, जब भी बढ़ेगा Debit, और कम करने के लिए क्या कर देंगे, Credit. ऐसे ही LIC का नेचर Credit है, जब भी बढ़ेगा तो Credit, और अगर कम करना होगा तो Credit के बजाय क्या हो जाएगा जी, Debit हो जाएगा।
एक और बहुत इंपॉर्टेंट हमारे पास एसेट है और उसका नाम है इन्वेंट्री। इन्वेंट्री को गुड्स भी कहते हैं, स्टॉक भी कहते हैं। जो नई टर्मिनोलॉजी हम यूज़ करते हैं वो है इन्वेंट्री। हमारी जिस चीज़ की शॉप है, जो गुड्स हमने खरीदी हैं with the intention of resale, वो क्या कहलाती है हमारी इन्वेंट्री। अगर कपड़े की दुकान है तो कपड़ा इन्वेंट्री है, अगर जूतों की दुकान है बाटा सर्विस तो जूते क्या इन्वेंट्री है, अगर कंप्यूटर की शॉप है तो कंप्यूटर, लैपटॉप, गैजेट्स वो है इन्वेंट्री, अगर फर्नीचर का शोरूम है तो फर्नीचर क्या है हमारे लिए इन्वेंट्री, और अगर हमारा गाड़ियों का शोरूम है तो गाड़ियाँ हमारे लिए क्या है इन्वेंट्री, और अगर हम बहरिया टाउन है तो हमारे पास जो प्लॉट्स हैं और जो फ्लैट्स हैं वो हमारे लिए क्या है इन्वेंट्री। अगर जो चीज़ हमने बेचने की नीयत से खरीदी वो क्या है हमारे लिए इन्वेंट्री। अब जो इन्वेंट्री है उसकी जो मूवमेंट है वो दो तरह की हो सकती है, या तो इन्वेंट्री इंक्रीज होगी या तो इन्वेंट्री क्या होगी जी डिक्रीज होगी। इन्वेंट्री इंक्रीज कहाँ से होती है? दो तरीके से इन्वेंट्री इंक्रीज हो सकती है। सबसे पहले हम इन्वेंट्री बाय कर रहे हैं फ्रॉम सप्लायर्स। अगर हम इन्वेंट्री सप्लायर से बॉट कर रहे हैं तो उसके लिए हम एक अकाउंट यूज करेंगे और उसका नाम है परचेज। पहली बात आप ये याद रखें कि नॉर्मल टर्म्स में हम कभी भी इन्वेंट्री का अकाउंट नहीं बनाते। इन्वेंट्री का अकाउंट बहुत ही स्पेशल टर्म्स में यूज़ होता है और वो ईयर एंड पे यूज़ होता है। जब भी हम स्टॉक बाय करेंगे तो हम स्टॉक या इन्वेंट्री के अकाउंट में नहीं डालेंगे, बल्कि उसको हम डालेंगे परचेज के अकाउंट में। सही है जी, जब भी परचेज बढ़ती है तो हम परचेज को Debit करते हैं। अच्छा जी, परचेज Debit क्यों होती है? अभी हमने बात की कि एसेट का नेचर Debit होता है। इन्वेंट्री एक बहुत इंपॉर्टेंट करंट एसेट है, हमने बात की है करंट एसेट है क्योंकि इसकी वैल्यू क्या होती रहती है, फ्लक्चुएट होती रहती है। तो परचेज हमेशा Debit होगा क्योंकि बिजनेस के अंदर गुड्स क्या हो रही हैं, आ रही हैं। उसके बाद अगर हम इन्वेंट्री सेल करें टू कस्टमर्स, जब भी हम इन्वेंट्री बेचेंगे इन्वेंट्री का अकाउंट Credit नहीं करेंगे, बल्कि उसके बजाय हम एक नया अकाउंट खोलेंगे किस नाम से, सेल्स। और सेल्स का अकाउंट हमेशा क्या होगा, Credit होगा। परचेज Debit इसलिए हो रहा था क्योंकि दुकान में स्टॉक आ रहा है, जब भी स्टॉक बढ़ता है तो उसको हम Debit करते हैं। सेल्स Credit इसलिए हो रहा है क्योंकि दुकान में से स्टॉक जा रहा है, अगर स्टॉक जा रहा है बिजनेस में से तो सेल्स अकाउंट क्या होगा, Credit होगा। एक और जगह से स्टॉक आ सकता है, अगर हमने कुछ गुड्स बेची थी जो कि फॉल्टी थी और कस्टमर वो गुड्स हमें वापस दे देता है किसी भी रीज़न की वजह से, तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा रिटर्न इनवर्ड्स, जिसको सेल्स रिटर्न भी कहा जाता है। और यहाँ पे हम रिटर्न इनवर्ड या सेल रिटर्न का अकाउंट खोलेंगे और रिटर्न इनवर्ड का अकाउंट जो है वो Debit होगा। रिटर्न इनवर्ड Debit क्यों हो रहा है भाई? क्योंकि दुकान में स्टॉक आ रहा है, हमारा एक एसेट बढ़ रहा है और इसीलिए रिटर्न इनवर्ड का अकाउंट हम क्या करेंगे, Debit करेंगे। और जब भी हम गुड्स बेचेंगे, सॉरी, जब भी हम गुड्स रिटर्न करेंगे अपने सप्लायर को, क्यों? क्योंकि गुड्स की ज़रूरत नहीं है या उसने गलत गुड्स भेज दिए हमें या वो फॉल्टी हैं, तो हम गुड्स रिटर्न करेंगे अपने सप्लायर को, ये कहलाएगा रिटर्न आउटवर्ड। रिटर्न आउटवर्ड को परचेज रिटर्न भी कहते हैं, लेकिन हम यूज़ करेंगे यहाँ पे रिटर्न इनवर्ड और आउटवर्ड वाली टर्मिनोलॉजी। रिटर्न आउटवर्ड का अकाउंट क्या होगा, Credit होगा क्योंकि दुकान में से गुड्स जा रही है। अब देखें बहुत आसान है, अगर इन्वेंट्री बढ़ रही है तो कैसे बढ़ रही है, या तो परचेज हो रही है तो परचेज का अकाउंट Debit, या कस्टमर से गुड्स वापस आ रही है तो रिटर्न इनवर्ड Debit।
और स्टॉक कम कब होगा? जब हमने स्टॉक बेच दिया तो सेल्स का अकाउंट क्रेडिट, और जब हमने क्या किया, सप्लायर को गुड्स रिटर्न कर दी तो रिटर्न आउटवर्ड का अकाउंट क्रेडिट। तो बजाय इसके कि हम इन्वेंट्री अकाउंट को प्लस माइनस करें, हम ये चार अकाउंट अलग अलग बनाते हैं। इससे हमें क्या फ़ायदा होता है जी? इससे हमें ये पता लगता है कि हमने पूरे महीने में या पूरे साल में कितनी सेल्स की थी, जितनी सेल्स की थी उसमें से कितनी गुड्स वापस आ गई, ऐसे ही पूरे साल में हमने कितनी परचेस की और जितनी हमने गुड्स परचेस की थी उसमें से कितनी गुड्स हमने रिटर्न कर दी किसको, अपने सप्लायर्स को। एक और बात आपको और समझना यहाँ ज़रूरी है कि जो चार अकाउंट हम बना रहे हैं ये सिर्फ उस वक्त हम बनाएंगे when we are dealing in stocks. जब हम इन्वेंट्री या गुड्स के अलावा कोई चीज़ खरीद रहे हैं तो कभी भी हम sale purchase return inward return outward का अकाउंट यूज़ नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल हमने गाड़ी खरीदी तो बजाय इसके कि हम परचेज अकाउंट को डेबिट करें, हम मोटर व्हीकल के अकाउंट को डेबिट करेंगे। अगर हमने पुराना फर्नीचर बेचा तो बजाय इसके कि हम सेल्स को क्रेडिट करें, हम फर्नीचर अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। हमने जो जो है वो फॉर एग्जाम्पल गाड़ी खरीदी थी, अब हम वो गाड़ी रिटर्न कर रहे हैं क्योंकि वो ख़राब है, तो अब हम रिटर्न आउटवर्ड यूज़ नहीं करेंगे बल्कि गाड़ी का अकाउंट क्रेडिट करेंगे। ऐसे ही जो हमने फर्नीचर पुराना बेचा था वो हमारे पास वापस आ गया, वो जो जिसको दिया था हमने दोस्त को, वो कह रहा है यार ये सही नहीं है, मुझे नहीं चाहिए, तो अब हम रिटर्न इनवर्ड के बजाय फर्नीचर का अकाउंट डेबिट कर देंगे। तो याद रखें sale purchase return inward return outward, ये चार अकाउंट सिर्फ गुड्स या स्टॉक के लिए यूज होते हैं। अगर गुड्स या स्टॉक के बगैर अलावा आप किसी और अकाउंट में डील कर रहे हैं तो जो चीज़ बाय या सेल कर रहे हैं हम उसका अकाउंट यूज करेंगे।